मिस्टर गोट बोले? येस सेर प्लीज आईए ये लीजे कैसा लग रहा है? हैवन ये छोटा सा सुकता मिस्टर नचिकेद? येस सेर आपने मुझसे कहा था के आपका सपना है के हमारे ही ऑफिस में काम करने वाले में इस महतरे से आपका रिष्टा जुड़े सर नो, don't get embarrassed मिस्ट महतरे भी ऐसा ही चाहती है मिस्ट महतरे प्लीज देखें इनकी आखों में प्यार देखें, खुशी देखिए मिस्टर श्रीनिवासन पूरा होने जा रहा है अब आप छोटी सी चॉल में नहीं रहेंगे मेरी ऑफिस के नई ब्रांच में आप मैनेजर होंगे आपकी सैलरी 85,000 रुपीज से बढ़ा कर 1,15,000 की जाती है और आपकी 10 साल की सिवा को ध्यान में रखते हुए आपको इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जा रहा है 15,000,000 रुपे का जुटला सकते हैं अब सुबध बेटा महेंद्र जो कह रहा है उसे समझने की कोशिश कर और मेरे साथ चल मेरी कमपनी अभी भी तेरा इंतजार कर रही है बेटा फरस्ट अफॉल मेरे पापा को यहां लाने के लिए तुम्हें ठैक्स बोलना चाहूँगा महेंद्र यहां हो सकता है पापा मेरे मन की बात सुने और उसे समझने की कोशिश करे अगर तुम सही साबित हुए तो अगर मैं गलत साबित हुआ तो आपकी इच्छा जरूर पूरी होगी पापा मैं आपकी कंपनी जोइन कर लूँगा पर कहीं मेरी बात अगर सही साबित हुई तो महेंद्र तुम भी अपनी जिद छोड़कर अपने पापा की इच्छा पूरी करना कुण सी इच्छा वो मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा मेरा सपना साकार हो रहा है अभी कहूंगा तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि अपना पॉइंट अफ्यू स्ट्रॉंग करने के लिए तुम्हारे पापा का सहरा लिया और मैं ये चाहता हूँ कि आप मेरी बात से तभी सहमत हो जब आपको मेरी बात सही लगे हालां कि मुझे पता है कि ये काम मुश्किल है पॉपुलर बिलीव से एकदम ही विपरीत है और मेरी बात सही लगे तो भी शायद अच्छी ना लगे ऐसे भी चांसेज है अगर सच्ची हो तो उसमें इतनी ताकत अपने आप आ जाती है कि वो सबके दिलो दिमाग पर असर छोड़ जाती है और मैं सुख की ऐसी ही ठो सच्चाई से अपनी बात शुरू करना चाहूंगा सुख एक ऐसी वंडर्फुल और मज़ेदार फीलिंग है कि हम मुझसे कभी अलग होना नहीं चाहते सुख की चाह हमेशा हमारे दिलो दिमाग पर छाई रहती है सपनों से भर दो कमरा फुल फिर एक चीज मिलेगी वंडर्फुल तो क्या सुख की सर्वमान्य व्याख्या ऐसी कर सकते हैं कि सुख वही है जिससे हम कभी उब न जाएं कभी जी न भरें अग्रीड पापा हां एवरिबड़ी सोरी सर सोरी वो बस बिगड़ गई फिर मैं चल कर आया और धूप इतनी तेज थी कि एक मिनट भाई आप ज़रा यहां आएंगे भावी दो गिलाज शर्वत मिल सकता है हाँ ऐसा शर्वत जो मन को ठंड़क दे सुख दे अब ये एक शर्वत आपके लिए है और एक शर्वत आप यहां आएंगे प्लीज अब ये दोनो एक साथ एक जैसा शर्वत पियेंगे प्लीज अब इन दोनों में से किसको ज़्यादा सुख मिला अफकोस प्यून कोई ज़्यादा सुख का हैसास होगा क्यूंकि वो धूप से आया है गौर करना चीज वस्तु एक जैसी ही है कॉलिटी भी एक ही है फिर भी सुख की मात्रा में फर्क है बता सकते हैं क्यूं सिंपल है मैं यहां छाओ में बैठा था इसलिए मुझे शर्वत की प्यास कम थी और यह दूप से आये तो sorry to interrupt प्यास का अनुभव सुख है या दुख अफकोस लोग प्यास के सच्छी लगती है यह बात आप लोग ध्यान में रखना प्लीज कंटिन्यू मुझे प्यास कम थी और यह दूप से आये इसलिए इने प्यास ज़्यादा थी इसलिए सुख का अनुभव तो इने ही ज़्यादा होगा न तो क्या हम यह कह सकते हैं कि शर्बत एक जैसा होने पर भी जिसको सुख का ज्यादा अनुभव करना है उसे पहले लंबे समय तक प्यासा रहकर अपनी प्यास का दुख बढ़ाना पड़ेगा नहीं नहीं तुम तो नेगेटिव पॉइंट अविस से इस बात को देख रहे हो इसमें नेगेटिव या पॉजिटिव पॉइंट अविउ की बात ही नहीं है कैनल मैं तो यूनिवर्सल लॉज की ही बात कर रहा हूँ बताओ मैं सही हूँ करेक्ट तो अब इस सुख की बुनियाद क्या है शर्बत या प्यास का दुख उसकी प्यास का दुख अरे बई कमें अजयादा लेकिन शर्बत से सुखान बहुत हुआ ना मतलब तुम्हारे हिसाब से शर्बत हमेशा सुख ही देगा दुख नहीं ठीक है बाबी सर के लिए एक शर्बत और लाना प्लीज नहीं नहीं थोड़ा और शर्बत पिलाएंगे प्लीज सुबोध रहने दे उसे तकलीफ हो रही है मगर शर्बत तो ओके ओके मतलब जितना प्यास का दुख उतना ही सुख उसके बाद तो उल्टा उसी से दुख इनका भिगडा हुआ मुँ हम सब ने देखा ठीक है आप लोग जाईए अब आप मिस्टर जिनका चॉल से फ्लैट में शिफ्ट होने का सपना है यहां और कोई है जो जोपड़े में रहता है हाँ मैं आप खुश हैं जोपड़े में नहीं साब घर एक हो पर घर पक्का हो इसलिए मेहनत कराओ तो जब तक घर पक्का बन नहीं जाता उसकी इच्छा आपको सुख देती है या दुख दुख बैठी अब बताओ महेंदर इच्छा में सुख है या दुख ओके अब और कोई जो फ्लैट में रहता हो लेकिन बंगलो में जाना चाहता हो तो आप बताओ किसको ज्यादा सुख मिलेगा तीनों को अलग अलग घर चाहिए तीनों उसके लिए पूरी महनत भी कर रहे है और जिस्ट इमेजिन कि उनको अपना मन चाहा घर मिल जाता है तो घर में पहला कदम रखते ही सबसे ज्यादा सुख किसको मिलेगा भावी तीनों को एक जैसा ही सुख मिलेगा क्यों? घर की क्वालिटी और घर की कीमत तो अलग अलग है हाँ फिर भी तीनों की चाह तो एक जैसी है ना तो सुख भी एक जैसा ही मिलेगा मतलब घर की quality अलग-अलग, फिर भी घर पाने की इच्छा और मेहनत की पीड़ा एक जैसी होने की वज़े से, पीड़ा की शमन का आनन्द भी एक जैसा. हाँ, लेकिन घर सुख तो दि- नहीं, गौन, यह राइट. महेंदर साधनों से सुख मिलता ही नहीं है, ऐसा नहीं कह रहा हूँ. लेकिन सारे सुखों की बुनियाद दुखी है, गौर करना. Now, Mr. आशिक. Sorry, आपकी personal life में मुझे दखन नहीं देना चाहिए. पर क्या यह प्यार वाला अनुभव आपको पहली बार हुआ है? इच की चाहिए मत. देखिए, रिलेशन में जितनी ओनेस्टी होगी वो उतना मजबूत बनेगा. बोलिए. जी, इससे पहले मेरा एक अफेर था. तो क्या उस वक्त भी आपको ऐसी ही फिलिंग हुई थी? हाँ. या फिर इससे भी अच्छी क्योंकि वो first love था? सौरी, थोड़ा और इंटर्फेर कर रहा हूँ. लेकिन क्या आपको भी हर प्रेमी की तरह अपनी गर्फरेंड के साथ मिलना, लम्मी लम्मी बाते करना, साथ घूमना फिरना, साथ रहना, अच्छा लगता था? हाँ. और जब ब्रेक अप का समय आया तो एक वक्त ऐसा भी आया होगा कि जिस गर्फरेंड के साथ आपने सुख की कल्पना की थी, अब उसकी प्रेजन्स भी आपको इरिटेट करती हो. मगर वो, ने नी, आपकी ब्रेक अप की जैन्यून रीजन्स होंगे, आप पर डाउट करके आपकी चल्वी को बिगाड़ना मेरा उदेश्य नहीं है. मैं सिर्फ इस बात में सुख कहा से ओरिजिनेट हो रहा है, यह ढूणने की कोशिश कर रहा हूँ. तो वो इरिटेशन वाला स्टेज आया था आपके रिलेशन में? हाँ. थैंक यू. सारी. यानि क्या हम यह कह सकते हैं पापा, कि यहाँ व्यक्ति वही, एक्टिविटीज वही, लेकिन मन बदल गया, तो उसी व्यक्ति का मिलन अब दुख का कारण बन गया? हाँ. अब एक और उधारन देता हूं सुक का. साधन छोटा, फिर भी सुक बड़ा. महीने में तीन हजार रुपए कमाने वाले मजदूर को पचास हजार की लोटरी लग जाए, और महीने में दस लाक रुपए कमाने वाले आदमी को एक लाक की लोटरी लगे, तो कौन जादा अबकूस मजदूर, क्योंकि पचास हजार रुपए उसके लिए बहुत माइने रखते हैं, जबकि दूसरे आदमी के लिए एक लाक रुपए इत्ती बड़ी रखम नहीं है. करेक्ट, यानि कि गरीब आदमी जो उस पचास हजार के लिए खुन पसीना बहा रहा था, मेहनत मचक्तत कर रहा था, उसके लिए जुलस रहा था, उसे उतना सुक मिला. लेकिन शिर्मन्त आदमी की तड़पन एक लाक रुपए जितनी छोटी नहीं थी, उस बिचारे को तो शायद पचास लाक रुपए मिलते हैं, तब जाकर सुक मिलता, राइट पापा? मतलब, पेन रिलीव का प्रोसेस ही सुक बन के रह गया है, जिस चीज़ का पेन होगा, उसको रिलीव करने में ही उसको सुक मिलेगा. So, every means of enjoyment is actually a pain killer remedy. फिर वो चाहे व्यक्ती हो या वस्तु हो. ऐसे करके भी अगर सुक मिलता है तो फिर प्रॉब्लम क्या है? फिर तो हॉस्पिटल में जाना, या घाव लगने पर मरहम पट्टी करना, या रोग होने पर दवाई करना, इन सब को भी enjoyment बानना पड़ेगा. अब एक उधारन और देना चाहता हूं, जहां व्यक्ती एक है, चीज एक है, पर सुक अलग-अलग है. वो सर कहा है, जिनने रजगुरले में हैवन दिखा? या सर. लीजे. हाँ. ये सब कहा है. एक और लीजे नहीं पास प्लीज एक और नहीं साब पुल्टी हो जाएगी शूर नहीं चाहिए नहीं साब ठीक है ठीक आप बैठे मतलब जैसे जैसे त्रिशना का दुख घटता गया सुक भी घटता गया और जैसे ही त्रिशना का दुख गयब सुक भी गयब उल्टा दुखदायक बन गया इससे प्रूव होता है कि सारे भौतिक सुक वस्तु आधारित ये व्यक्ती आधारित नहीं बलकि दुख आधारित होते हैं अगर भौतिक सुकों को पाना है तो पहले दुखों को जमा करना पड़ता है प्यास और त्रिशनाओं में जुलसना पड़ता है तब कहीं जाकर उस दुख को हलका करने का प्रॉसेस इंजॉयमेंट बन पाएगा अब बताईए ऐसे ब्रामक सुकों के पीछे दौड़ते दौड़ते क्यूं अपना सारा जीवन यूहीं गवा देना नए नए यूहीं कैसे जो लोग सक्सेस्फुल होते हैं मेनत बुद्धी और लगन से सक्सेस हासिल करते हैं उनके जीवन को यूहीं कवा देना कैसे कह सकते हैं ठीक है एक नजर ऐसे सक्सेस्फुल लोगों की जिंदगी पर भी डान लेते हैं होता ये है कि बच्पन में खिलोनों में सुक दिखता है थोड़ी समझ आते ही दुनिया को नए नजरीय से देखने लगते हैं तब खिलोने छोड़कर यार दोस्त, होटल सिनेमा, प्यार महबबत इन सब में ही दुनिया भर का सच्चा सुक है ऐसा मानने लगते हैं पर मैच्योरिटी आते ही सेफ एंड सेक्योर भविश्य में सुक नजर आने लगता है फिर डिगरी, नौकरी, बिजनस, बीवी बच्चे, परिवार ये सब जमाने में ही सही सुक लगता है ये सब मिलता है तो अगली स्टेज में बेस्ट इन बिजनस और बेस्ट इन सुसाइटी बनने की कोशिच रहती है और जैसे तैसे मेहनत, मशक्कत, टेंशन, रिजेक्शन, एडजेस्टमेंट ये सब करते करते सब पा भी ले तो तब तक उम्र निकल जाती है शरी डढखणाने लगता है तब परिवार से सच्चा सुख मिलेगा ये सोचते है पर तब तक तो उनकी अपनी सुख पाने की यात्रा शुरू हो चुकी होती है उसमें चाहते हुए भी वो आपको कितना समय दे पाएंगे अब बताओ महिंद्र इस पूरी जीवन यात्रा में कहीं भी किसी भी वस्तु ये व्यक्ति की वज़े से कहीं भी ऐसा सुख मिलता है जिससे हम कभी उब न जाएं जिससे कभी जी न भरे ऐसा सुख मिलता है मिलता है तो जिन्दगी के हर मोड पर सुकھ کے माईने क्यूं बदल जाते हैं क्यूं उम्र बढ़ते ही इच्छाएं बढ़ते जाती हैं प्राबलम ये है कि हम सुकhr की भर्मणा से प्रेरित हो कर दौरते ही रहते हैं और अन्त में अनन्त इच्छाओं से पैदा हुए दुख के धेर पर सुख का इंतजार करते बैठे रहते हैं। और महेंदर ये भी कही सुनी नहीं बलकि अनुभव की बात कर रहा हूं। वो भी सिर्फ मेरी तुम्हारी नहीं बलकि दुनिया के मैक्सिमम जीमों की बात कर रहा हूं। आप भी बताईए पापा, इसमें कहां है सुख? आपकी कंपनी में मिलेगा मुझे सच्चा सुख? और ये सब सुनकर, क्या आप लोगों को भी ऐसा लगता है? कि इस भौतिक विश्व में किसी ने भी इंद्रियों के भोगों के साधनों से कभी उबना जाएं ऐसा सुख पाया है? नहीं पाया है, ये पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि सारे भौतिक सुख दुख से इतने गहरे जुड़े हैं, कि जैसे ही दुख गायब होता है, सुख आटोमेटिकली दुख में कनवर्ट हो जाता है, फिर कहां रहता है सुख? क्योंकि सुख की व्याक्या तो हम पहले ही तै कर चुके हैं, कि जिससे कभी उबना जाएं, वही सुख है। कुफी होगी, I know it is difficult, हमारी बुद्धी उसे मान भी लेकिन एगू उसे स्विकार्ती नहीं है, पर भ्रमणाओं में जीने में नहीं, सत्य को स्विकार्ने में ही समझदारी है। करोगे आटररर। पापुजी। मान जाओ बेटा, वरना मेरे जैसी हालत होगी। ये देखो। भाई आपका नाम भूल गया हूँ, आपकी बाते आदे। हमारे बीच हुई बहस की एक एक बात या दे। सकसेस के नशे में जिस सत्य को नकारा था। बुड़ापे और बीमारी में वही सच अनुभा बनकर मेरे सामने आया। उसवत खुले रिदे से इस बात को सुईकार लेता तो आज शायद ये नौबत ही नहीं आती। खैर मैं चाहता हूँ कि जो गलती मैंने की वो मेरे बच्चे ना करें। और अपने जीवन को पशु समान बना करना गवाएं। क्या आप मेरे इतना काम कर सकते हैं। मेरे बच्चों को वही बात समझा सकते हैं जो आपने मुझे समझाई थी। कुछ साल पहले इंसिडेंटली हमारी मुलाकात हुई थी। तब आपके पापा ने भी मेरी बात मानने से इंकार कर दिया था। पर जैसे जैसे वक्त बिता गया, मुझे लगने लगा कि मैं दुखों के धेर पर बैटकर सुख का इंतजार कर रहा हूँ मैं। और वो ये नहीं चाहते थे के आप सब की दशा भी ऐसी ही हो। इसलिए उन्होंने मुझे यहां गुलाया। अगर ये सच है, तो भी कितना रूखा सच है। सब छोड़ दो, संसार छोड़ दो, सब जूटा है, मौम आया है। तो क्या सच है? सुख का है? I mean, करना क्या है? मैंने पहले ही का था कि मेरी बात सची लग भी जाए, तो भी अच्छी नहीं लगेगी। क्योंकि सच्चे सुख का स्वात चखा नहीं अब तक। एक चेन स्मोकर सिगरेट छोड़ेगा, तो कुछ दिन तक आकुल व्याकुल हो ही जाएगा। कहीं मन नहीं लगेगा उसका। ऐसा ही है ये। जन्मों जन्म से सुख की ब्रह्मणा को ही सुख समझने की आदत पड़ चुकी है। Believe me, जिस दिन सच्चे आत्मिक सुख की अंशमातर भी अनुभूती हो जाएगी, ये सारे सुख आपको फीके लगने लगेंगे। असल में ये बात रूख ही नहीं है। आप जिसे सुख समझते हैं वो रूखा है। In fact, dangerous है। कितने संघर्षों के बाद क्षण भर का सुख और सहनी पढ़ती है युगों की यातना। बार बार लगा तार जीवन और मृत्यू की पीड़ा। कीडे मकौडे घासफूस बनकर पैरों तले रौंदे कुछले जाएंगे। पेड़ पौदे बनकर सरदी बारिश धूप सहते हुए सालों तक एक ही जगा जबरदस्ती खड़े रहना पड़ेगा। कुत्ते बिल्लियों वन्य प्राणियों की तरह हर पल अपने सर्वाइवल के लिए संघर्श करना पड़ेगा। सहे दुखों से भरे नर्क का मूँ भी देखना पड़ेगा। सारी की सारी यूनियों में बार बार लगा तार जीवन और मृत्यू की पीड़ा हो। क्या ऐसा सुख डेंजरस नहीं है। अरे वास्तव में तो यहां दुखों को छोड़ने की बात है, सब को छोड़ने की नहीं। इर्श्या को छोड़ना है, मैतरी को पाना है, क्रोध छोड़ना है, ख्षमा को पाना है, भै चिंता छोड़कर स्वस्तता और निर्भीकता को पाना है, क्योंकि सच्मुच में तो यही सब अंदर के दुख है लेकिन इन सब सुनहरी बातों से अंत में क्या पाना है? आनन्द में जीवन को ही पाना है धर्म शास्त्रों के सहारे जीवन दिशा को ढूंडे तो आत्मा के गुणों का एश्वर्य, परम त्रिप्ति और निर्दोश आनन्द की और यात्रा शुरू हो जाएगी कैसा हो अगर सुख किसी वस्तु या व्यक्ति पर आधारित ना हो अपना हो, अपने अंतर से उभरता हो कैसा हो अगर सुख किसी काम, क्रोध, अहंकार और अपेक्षाओं की ब्रह्मणाओं के आधार पर ना हो सच्चा हो, सहज हो, बिना किसी प्रयत्न के हो कैसा हो कि सच्चा सुख क्षणिक ना होकर सतत हो निरंतर हो ऐसा सुख मिले जिससे कभी उबना जाओ रसगुल्ला हो या राजसंपति आदमी उससे उबी जाता है फिर आगे किसी और चीज में सुख ढूढने की कुशिश करता है लेकिन हमारी आतमा में ऐसा सुख हो जिससे कभी जी न भरे जहां कोई शंका कुशंका द्विधा नहीं पर complete clarity है जहां कोई डर भै चिंता नहीं बलकि आतमा की निर्भै स्थिती है और क्या कहूं ऐसे सुख के बारे में जिससे आपको ये सुख रूखा न लगे ऐसा सुख सच मुझ में होता है I mean हम इसे पा सकते है हाँ 100% होता है आपको क्या लगता है शास्त्रों की अनेक शाखाओं के पारगामी हमारे रिशी मुनी सालों तक तपस्या क्यों करते थे अपने शरीर को पीड़ा दे कर भी जंगनों में परवतों की गुफाओं में ध्यानमगन क्यों रहते थे पागल थोड़ी थे के घर बार संसार छोड़कर यूही चले गए वो तपस्या कर रहे थे संपून सुख पाने के लिए मूख्ष का सुख पाने के लिए और इन सुखों को प्राप्त करने से आपको भी कोई नहीं रोक सकता जरूरत है साधना की क्योंकि अभी अगर पुरुशार्थ नहीं करोगे तो उम्र के आखरी पड़ाव में कीमती मनुष्य भव यूही व्यर्थ गवा देने की निराशा का सामना करना पड़ेगा और मनुष्य भव के अलावा बाकी किसी भव में ज्यान पाने की संभावना रेर या नहीं मत है आपको क्या करना है महेंद्र सोच लो मोक्ष नाम की वंडर्फुल चीज चाहिए या इसी दुख आधारित सुख की ब्रह्मणा में ही जीते रहना है तै आपको करना है मैं क्या कहूँ आप कुछ कहने को छोड़ा ही कहा है आपने आपको क्या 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 है और अब ये भी बता दो कि आगे क्या करना है मोक्ष नाम की वंडर्फुल चीज को पाने के लिए मोक्ष शिखर तक पहुँचने के लिए ग्यान के ऐसे कितने स्थर पार करने होंगे उन्हें पार करने के तर्कीब क्या है और एक-एक स्थर पार करने से क्रमश है कैसे आत्मा का धुग घटता जाएगा और सुख बढ़ता जाएगा ये सब देखना समझना हो तो पधारिय सत्यशोधत पृष्टी से पूर्ण ग्यान की आत्रा में